अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to pro architecture studio. दोस्तों आज की वीडियो में हम AutoCAD में Text Style के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, AutoCAD में टेक्स्ट को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, AutoCAD में एक new text Style कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसकी कुछ बेसिक सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं। So let's get started. Friends, first of all हम बात करते हैं कि AutoCAD में अगर कोई Text Style क्रिएट करना चाहते हैं या कोई टेक्स्ट इंसर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें टूल बार में जाना पड़ेगा टेक्स्ट वगैरह को बनाने के लिए। तो उसके लिए मैं सिंपली एनोटेशन पर जाऊंगा। एनोटेशन पर जाने के बाद यहाँ पर आप देखिए ये एक टेक्स्ट का एक पैनल हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे टॉप पर हमें एक लिस्ट मिल रही है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो हमें बाय डिफ़ॉल्ट AutoCAD में दो Text Style मिलेंगे, एक तो स्टैंडर्ड और दूसरा एनोटेशन। तो अगर हम कोई new text Style क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम ये टेक्स्ट पर जाएंगे और मैं सिंपली ये जो हमें एक कॉर्नर पे एक Text Style का एक ऑप्शन नज़र आ रहा है तो मैं सिंपली जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारे पास Text Style की एक विंडो डिस्प्ले हो जाएगी। अगर आप यहाँ से नहीं ओपन करना चाहते तो हम सिंपली स्टाइल की कमांड प्रेस करेंगे। तो मैं सिंपली कमांड बार में जाकर यहाँ पर स्टाइल की एक कमांड टाइप करता हूँ। तो ये देखिए स्टाइल की कमांड जैसे प्रेस की मैं एंटर करता हूँ तो ये देखिए Text Style की एक विंडो हमारे पास डिस्प्ले हो चुकी है। इसके अलावा इसको ओपन करने का एक और भी मेथड है, जैसे कि हम डायमेंशन स्टाइल मैनेजर में जाएंगे जिसका शॉर्टकट है डी, डी इंटर, ओके। तो यहाँ पर हम जाएंगे मॉडिफाई, मॉडिफाई में जाने के बाद यहाँ पर टेक्स्ट में जाएंगे, टेक्स्ट में जाएंगे और यहाँ पर Text Style और इस लिस्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया तो ये देखिए हमारे पास Text Style की एक विंडो डिस्प्ले हो जाएगी। तो इस तरह आप डिफरेंट वे से आप Text Style को ओपन कर सकते हैं। तो मैं इसको क्लोज़ करता हूँ और नॉर्मली मैं अपने रिबन टूल बार पर जाकर Text Style के पैनल में जाऊँगा। Text Style के पैनल में जाकर यहाँ पर सिंपली मैं कॉर्नर वाले Text Style पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारे पास Text Style की एक विंडो पॉपअप हो गई है। तो यहाँ पर आप देखिए first of all left side पर हमें दो तरह के Text Style नज़र आ रहे हैं, एक एनोटेशन और एक स्टैंडर्ड। तो आज की वीडियो में हम Standard Text Style के बारे में बात करेंगे, यानी जो बेसिक Text Style होता है उसके बारे में बात करेंगे और एक new text Style हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ये जो एनोटेशन Text Style है ये इंशाल्लाह मैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि एनोटेशन होता क्या है, इसमें Text Style वगैरह को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो फॉर now अगर हम कोई new text Style क्रिएट करना चाहते हैं तो मैं सिंपली यहाँ न्यू पर जाऊंगा, राइट साइड पर न्यू पर जाएंगे, मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर new text Style के विंडो में मैं यहाँ पर टेक्स्ट का नाम लिखूंगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर लिखता हूँ न्यू टेक्स्ट, new text style okay. तो मैं सिंपली ओके पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारे पास एक न्यू Text Style क्रिएट हो चुका है। अब हम इसकी कुछ मज़ीद सेटिंग करना चाहते हैं इस Text Style की, तो इसके लिए मैं हम जाएंगे ये फ़ॉन्ट, फ़ॉन्ट नेम, यहाँ पर मैं लिस्ट पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए हमें डिफरेंट टाइप्स के कुछ टेक्स्ट की एक लिस्ट हमारे पास शो हो चुकी है। तो हम इनमें से कोई सा भी एक Text Style चूज़ कर लेंगे, यानी आपकी ड्राइंग के मुताबिक जो Text Style आपको सूटेबल लगता है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो मैं सिंपली लेट से यहाँ से एक Text Style चूज़ कर सकता हूँ, लेट से कैम्ब्री, कैम्ब्रिया। तो मैं यहाँ से कैम्ब्रिया सेलेक्ट करता हूँ। ओके, तो फ़ॉन्ट स्टाइल में जाऊँगा और फ़ॉन्ट स्टाइल में जाने के बाद यहाँ से मैं इसको बोल्ड दे सकता हूँ। जैसे मैं बोल्ड पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए लेफ़्ट साइड की विंडो में आपको बोल्ड होता नज़र आएगा, यानी जो भी आप चेंजिंग करेंगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगी। तो मैं सिंपली बोल्ड के बजाय बोल्ड इटालिक करता हूँ तो ये देखिए बोल्ड इटालिक हो जाएगा। इटालिक करूँगा तो इटालिक हो जाएगा, रेगुलर करेंगे तो रेगुलर हो जाएगा। तो मैं सिंपली यहाँ से बोल्ड को सिलेक्ट करता हूँ। फ़ॉन्ट स्टाइल को मैं चेंज करने के बाद इसमें मैं कुछ मज़ीद सेटिंग्स करना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं इसको एनोटेशन करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली इस बॉक्स पर क्लिक करूँगा। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देखिए एनोटेशन का एक आइकन हमारे पास शो हो चुका है। तो एनोटेशन जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, ये मैं इंशाल्लाह आने वाली एक वीडियो में एक कंप्लीट क्लास होगी इस एनोटेशन के बारे में, जिसमें मैं आपको प्रॉपर एक्सप्लेन करूँगा कि एनोटेशन होता क्या है। तो फॉर नाउ मैं एनोटेशन नहीं यूज़ करना चाहता तो मैं उसके लिए एनोटेशन को अनहाइड कर दूंगा। तो ये देखिए यहाँ से एनोटेशन का जो आइकन है वो हमारे पास हाइड हो चुका है, यानी बाय डिफ़ॉल्ट इसकी मैं सेटिंग करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर हाइट इसकी कोई लिखना चाहता हूँ, लेट से मैं यहाँ पर कोई 0.70 लिख देता हूँ। अगर आपकी ड्राइंग के जो यूनिट्स हैं वो आर्किटेक्चरल हैं या डेसिमल हैं तो उसके हिसाब से आप हाइट यहाँ पर पुट करेंगे। लेट से अगर मेरी ड्राइंग का जो यूनिट्स है वो आर्किटेक्चरल है तो जो मैं यहाँ पर वैल्यू लिखूँगा वो इंचेस या फिट में आएगी। तो लेट से मैं 0.70 लिखता हूँ तो 0.70 इंचेस लिखी जाएगी। और अगर मैं डेसिमल, डेसिमल में अपनी ड्राइंग को बना रहा हूँ, जैसे कि मीटर, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, तो मैं यहाँ पर जो वैल्यू लिखूँगा वो मिलीमीटर, सेंटीमीटर में काउंट होगी। तो बाय डिफ़ॉल्ट मैं डेसिमल ही अपनी ड्राइंग को यूज़ करना चाह रहा हूँ तो मैं 0.70 रखूँगा हाइट। और यहाँ पर इफेक्ट में आते हैं नीचे, तो मैं अगर अप साइड पर, पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारा जो टेक्स्ट है वो अप साइड हो जाएगा। मैं इसको अप साइड नहीं रखना चाहता तो इसको मैं अनचेक करूँगा। इस तरह इसको मैं बैकवर्ड देना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और ये देखिए हमारा जो टेक्स्ट है वो बैकवर्ड हो जाएगा। इसको मैं बैकवर्ड नहीं करना चाहता तो मैं इसको अनचेक कर दूँगा। इस तरह विड्थ फैक्टर में ये है कि आप टेक्स्ट की विड्थ को कितना इंक्रीज़ करना चाहते हैं या कितना डिक्रीज़ करना चाहते हैं। लेट से मैं अगर इसको इंक्रीज़ करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर सपोज मैं 10 इंटर करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर हमारे जो टेक्स्ट है उसकी विड्थ इंक्रीज़ हो चुकी है। और अगर इसको मैं डिक्रीज़ करता हूँ, लेट से मैं माइनस 0.05 में जाता हूँ तो ये देखिए हमारा जो टेक्स्ट है उसकी जो विड्थ है वो डिक्रीज़ हो चुकी है। तो मैं नॉर्मली इसको यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट वन ही रखूँगा। ओके, अब नीचे आते हैं ऑब्लिक एंगल। यहाँ पर आप अपने Text Style को कोई एंगल देना चाहते हैं तो वो हम यहाँ पर पुट करेंगे, यानी इसको आप इटालिक बनाना चाहते हैं या कोई और एंगल देना चाहते हैं तो हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर 20 इंटर करता हूँ। 20 इंटर करके ये देखिए हमारे Text Style का जो एंगल है वो एक इटालिक शक्ल में आ चुका है। तो मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट वन रखूँगा। ओके, इस तरह हम इसकी कुछ सेटिंग्स करने के बाद हम इस Text Style को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। Text Style को यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद सेट करंट करेंगे। सेट करंट पर क्लिक करने से ये होगा कि ये वाला जो हमारा Text Style है ये हमारी ड्राइंग पर एक्टिव हो जाएगा। तो हम सेट करंट पर क्लिक करेंगे और येस यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और क्लोज कर देंगे। तो ये देखिए एनोटेशन में हमें Text Style का जो पैनल है यहाँ पर हमें new text Style जो हमने क्रिएट किया वो एक्टिव हो चुका है। तो लेट्स से मैं अगर यहाँ पर कोई Text Style ऐड करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली जाऊँगा, ए का एक सिंबल नज़र आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर हमें ऑप्शन शो हो रहा है स्पेसिफाई फर्स्ट कॉर्नर। तो मैं फर्स्ट कॉर्नर सेलेक्ट करता हूँ, देन ऑपोजिट कॉर्नर सेलेक्ट करेंगे, यानी एक रेक्टेंगल बनाएंगे। तो अब मैं यहाँ पर कोई भी एक टेक्स्ट एंटर करता हूँ। लेट्स से मैं यहाँ पर लिखता हूँ AutoCAD Architecture. ओके, अब मैं अपने टेक्स्ट को लिखने के बाद मैं अपने कमांड से एग्जिट होना चाहता हूँ या इस विंडो से एग्जिट होना चाहता हूँ, तो मैं उसके लिए सिंपली अपने वर्क स्पेस के एरिया में कहीं पर भी क्लिक करता हूँ तो मैं उससे एग्जिट हो जाऊँगा। अदरवाइज़ आप ये जो क्लोज टेक्स्ट एडिटर ऑप्शन है रिबन टूल बार पर, इस पर क्लिक कीजिए तो इस तरह हम अपने Text Style की एडिटिंग से एग्जिट हो जाएंगे। ओके, इस तरह हम एक new text Style क्रिएट करके इस तरह हम टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो AutoCAD में स्टैंडर्ड एक Text Style होता है उससे मैं कोई टेक्स्ट इंसर्ट करना चाहता हूँ तो मैं इसके लिए सिंपली रिबन टूल बार पर टेक्स्ट के पैनल में जाऊँगा और यहाँ से मैं स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करता हूँ। तो मैं इसके लिए अगेन टेक्स्ट ड्रा करना चाहता हूँ तो मैं multiline text यहाँ पर क्लिक करूँगा, specify first corner and then opposite corner click करूँगा। तो इसको मैं थोड़ा सा जूम करके अगेन मैं इस पर लिखता हूँ AutoCAD Architecture. ओके, तो मैं अब वर्क स्पेस के एरिया में कहीं पर भी क्लिक करता हूँ तो ये देखिए मैं अपनी कमांड से एग्जिट हो चुका हूँ। अब ये देखिए AutoCAD का जो Standard Text Style होता है इस पर कोई भी हमारे पास ना ही इसकी कोई हाइट वगैरह सेट है, ना ही इसका कोई एंगल सेट है, ना ही इसका कोई फ़ॉन्ट स्टाइल सेट है, यानी जो बाय डिफ़ॉल्ट इसका Standard Text Style है एज इट इज़ हमने इंसर्ट कर दिया अपनी ड्राइंग में। तो अगर हम इसकी हाइट वगैरह को चेंज करना चाहते हैं, इसको कोई हाइट देना चाहते हैं, इसको कोई कलर देना चाहते हैं, तो मैं सिंपली इसको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं अपने कीबोर्ड से कमांड प्रेस करूँगा प्रॉपर्टीज़।
प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारे पास एक प्रॉपर्टीज़ की एक विंडो हमारे पास पॉपअप हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें, हम जाएंगे, ये, ये जो Text Style की एक विंडो है यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर हम टेक्स्ट हाइट, यहाँ से हम टेक्स्ट हाइट को चेंज कर सकते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर 0.50 करता हूँ, तो जैसे ही मैंने हाइट दी तो ये देखिए इस टेक्स्ट की जो हाइट है वो इंक्रीज़ हो चुकी है। इसी तरह आप इसको कोई कलर देना चाहते हैं तो इस तरह हम जनरल के टैब में जाएंगे। जनरल के टैब में जाने के बाद यहाँ से कलर आप बाई लेयर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई आपने लेयर बनाई है तो यहाँ से लेयर बाई लेयर कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप यहाँ से कोई एक कलर चूज़ कर सकते हैं। लेट्स से मैं येलो दे दिया मैंने इसको, और इसी तरह मैं इसको भी कोई देना चाहता हूँ कोई कलर वगैरह, तो मैं सिंपली पहले एस्केप का बटन प्रेस करूँगा अपनी कमांड से एग्जिट होने के लिए, फिर मैं इस Text Style को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं इसको कोई सा भी एक कलर दे देता हूँ। लेट्स से मैं यहाँ पर रेड दे देता हूँ इसको, ओके। और मैं इसकी टेक्स्ट हाइट वगैरह चेंज करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली टेक्स्ट के टैब में जाऊँगा और यहाँ पर टेक्स्ट हाइट में जाके यहाँ पर मैं लेट्स से मैं यहाँ पर पॉइंट एटी कर देता हूँ। तो ये देखिए इसकी हाइट है वो इंक्रीज़ हो चुकी है। और इसको क्लोज़ करने के लिए मैं इस सिंपली क्लोज़ के आइकन पर क्लिक करूँगा तो इस तरह हम क्लोज़ कर देंगे। ओके, ये तो था कि हम AutoCAD में एक हॉरिजॉन्टल टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अब हम चाहते हैं कि AutoCAD में अगर कोई वर्टिकल टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें एक new vertical text style create करना पड़ेगा। तो लेट्स से मैं अगर कोई वर्टिकल टेक्स्ट क्रिएट करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं एक new text style क्रिएट करूँगा। उसके लिए मैं सिंपली जाऊँगा स्टाइल की कमांड या रिबन टूल बार पर जाकर यहाँ पर कॉर्नर पर जो हमारा Text Style का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और Text Style में आने के बाद यहाँ पर मैं एक new text style क्रिएट करता हूँ। इस टाइम मैं इस पर लिखता हूँ वर्टिकल Text Style, ओके, और मैं यहाँ से ओके प्रेस करता हूँ। तो ये देखिए हमारा Text Style क्रिएट हो चुका है। अब आप ये देखिए कि ये जो लेफ़्ट साइड की विंडो है यहाँ पर हमारा जो टेक्स्ट है वो अभी हॉरिजॉन्टल है, लेकिन इस टाइम मैं चाहता हूँ कि मैं इसको वर्टिकल टेक्स्ट लिखूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ से फ़ॉन्ट नेम में जाऊँगा और यहाँ से कोई कोई सा भी एक Text Style चूज़ करता हूँ। लेट्स से मैं यहाँ से एक्सटेंशन स्लिम का एक टेक्स्ट चूज़ करता हूँ। तो जैसे मैंने उसको चूज़ किया कि तो ये देखिए हमारे पास ये जो एक वर्टिकल का एक आइकन है ये हमारे पास एक्टिव हो चुका है। तो मैं इस पर सिंपली इसको चेक करता हूँ तो ये देखिए विंडो में हमारा जो Text Style है वो वर्टिकल हो चुका है। तो मैं इसको अप्लाई करूँगा, क्लोज़ करेंगे। तो यहाँ से हम इसको कंफर्म करने के लिए कि ये जो हमारा Text Style है जो हमने अभी क्रिएट किया है वर्टिकल वाला वो एक्टिव है या नहीं, तो मैं सिंपली रिबन टूल बार पर जाकर टेक्स्ट के पैनल में जाएंगे और यहाँ से वर्टिकल टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। ओके, तो मैं सिंपली इसको अगेन टेक्स्ट राइट करना चाहता हूँ तो मैं multiline text पर क्लिक करूँगा फर्स्ट कॉर्नर सेलेक्ट करेंगे, then second opposite corner select करेंगे। तो अब मैं यहाँ पर कोई सा भी एक टेक्स्ट क्रिएट करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखता हूँ आर्किटेक्चर, ओके, और मैं इसको क्लोज़ करने के लिए क्लोज टेक्स्ट एडिटर पर क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए हमारा एक वर्टिकल टेक्स्ट क्रिएट हो चुका है। इसकी भी हम कोई हाइट वगैरह चेंज करना चाहते हैं या इसको कोई कलर देना चाहते हैं तो हम सिंपली फर्स्ट ऑफ ऑल इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, देन कीबोर्ड से हम प्रॉपर्टीज़ की कमांड सेलेक्ट करेंगे। अदरवाइज़ इसको सिलेक्ट करने के बाद इस पर राइट क्लिक करें तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ के ऑप्शन पर जाइए। तो यहाँ पर हम इसको अगर कोई कलर देना चाहते हैं तो जनरल के टैब में जाएंगे और यहाँ से कलर वाले मैं इसको बाई लेयर या कोई सा भी एक कलर चूज़ कर सकता हूँ। लेट्स से मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ। तो ये देखिए इसका कलर जो है वो ग्रीन हो चुका है। और अब मैं इसका कोई Text Style की हाइट वगैरह चेंज करना चाहता हूँ, यानी इसका कोई साइज़ इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, तो मैं जाऊँगा Text Style के टैब में और यहाँ पर टेक्स्ट हाइट पर क्लिक करूँगा और लेट्स से मैं यहाँ पर इसको 0.60 हाइट करता हूँ। तो मैं जैसे ही 0.60 करने के बाद इंटर करता हूँ तो ये देखिए इसकी हाइट इंक्रीज़ हो चुकी है और इसको मैं अब यहाँ से क्लोज़ कर सकता हूँ। तो इस तरह हम AutoCAD में टेक्स्ट को इंसर्ट कर सकते हैं, एक new text Style क्रिएट कर सकते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो Text Style है यानी कि जो Standard Text Style है वो हम यूज़ कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आज की वीडियो में आपका कोई डाउट है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिए और मैं बहुत जल्द कोशिश करूँगा कि वो आपका डाउट क्लियर कर सकूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।